नमस्कार, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। तो बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट आ रहे हैं, क्वेश्चन आ रहे हैं, सूचना सहायक का रिजल्ट कब तक आएगा। मैंने एक दो वीडियो बना के आपको इन्फॉर्म कर भी दिया है, कट ऑफ के वीडियो भी बना दिया है, पर अब आपका इंतजार खत्म हो गया है, आपका रिजल्ट जारी हो ही गया। मान लो जिन कैंडिडेट को उम्मीद है कि हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, हम कट ऑफ के आसपास है, क्योंकि हमने ही बनाई है और अदर चैनल ने भी बनाई है कट ऑफ, और आपने आंसर की भी देख ली है, तो उसे आपको एक आइडिया है कि दो चार नंबर ऊपर नीचे हो सकते हैं और रिजल्ट में हमारा नंबर आ सकता है। तो रिस्क बिल्कुल नहीं लेना है, टाइपिंग स्टार्ट कर दो। उसी से रिलेटेड आज एक न्यूज आई है। आपको पता है हमारे कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष है आलोक राज जी, वो ट्विटर पे उन्होंने जानकारी दी है, किसी कैंडिडेट ने उनसे पूछा है कि सूचना सहायक का रिजल्ट कब आ रहा है और हमें टाइपिंग के लिए कितना टाइमिंग मिलेगा। तो आपको पता है सूचना सहायक का रिजल्ट 25 मार्च से पहले पहले रिजल्ट आ जाएगा। इन्होंने खुद बोला है आचार संहिता लग जाएगी, फिर भी हम चुनाव आयोग से क्लियरेंस लेंगे, उनसे अनुमति लेंगे और आपका रिजल्ट जारी करेंगे। तो अब आपको कुछ डाउट है, कुछ अभी भी कंफ्यूजन में हो तो दूर कर दो, दो चार दिन में आपका रिजल्ट आएगा और आप अपनी तैयारी जारी रखो। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो। अब बता दूं आपको कितना टाइमिंग मिलेगा। देखो क्या है, उन्होंने ट्वीट करके अभी जानकारी दी है, सूचना सहायक एग्जाम में टाइपिंग टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए कितनों दिनों की आवश्यकता है, यदि यानी एग्जाम रिजल्ट डिक्लेयर करने के कितने दिनों बाद हम आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कर सकते हैं, बताएं नीचे, यानी वोट करें। किसी स्टूडेंट ने पूछा, फिर उन्होंने खुद एक पोल करवाया, वोटिंग करवाई है कि हम अगर सूचना सहायक का रिजल्ट जारी कर दें तो आपको कितने दिन चाहिए, आप कितने दिन में प्रिपेयर हो जाओगे कि हम आपकी टाइपिंग करवा लें। तो उसी पे जो टाइपिंग पे वोट आए, बहुत सारे बच्चों ने, किसी ने 50 दिन बोला, किसी ने 60 दिन, किसी ने 2 महीने, 3 महीने, ऐसे 80 दिन, अलग-अलग वोटिंग हुई थी। तो अब इन्होंने बता दिया है कि आपके पास टाइमिंग बहुत कम है, आप जल्दी अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर दो और सूचना सहायक का रिजल्ट आने वाला है। अब मैं बताता हूँ कितने दिन का आपको टाइमिंग मिलेगा। तीन चौथाई चाहते हैं कि सूचना सहायक एग्जाम टाइपिंग टेस्ट के लिए 90 दिन की प्रिपरेशन टाइम मिलना चाहिए। नोटेड, हम आपको एडिक्वेट यानी पर्याप्त समय देंगे। कि तीन चौथाई बच्चे मतलब 75% बच्चे हैं जिन्होंने जो वोटिंग की है वो चाहते हैं कि हमें टाइपिंग के लिए सिर्फ 60 दिन दे दो, मतलब 2 महीने टाइपिंग के लिए सफिशिएंट है। अगर आपको अभी भी डाउट है कि टाइपिंग बहुत लेट होगी, ये होगा वो होगा, कुछ भी नहीं होगा। मैं आपको पहले ही बता दिया कि स्टाफ की कमी चल रही है, राजस्थान में 50 जिले हो गए हैं, हर जगह कैंडिडेट लगाने हैं जल्दी से जल्दी, तो आपका एग्जाम भी बहुत जल्दी हुआ है, आंसर की भी उससे जल्दी आई और रिजल्ट भी ये निकालेंगे आचार संहिता के अंदर अंदर चुनाव आयोग से परमिशन लेके।
तो आप अपनी तैयारी जारी रखें, अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर दो आज ही से। अगर आपको डाउट है कट ऑफ क्या रहेगी तो पुराने वाले वीडियो देख लो कट ऑफ वाले, जिसमें आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। एक दो नंबर कम ज़्यादा हो सकती है। टाइपिंग के लिए आपको पता है कितना गुना बुलाए जाएंगे, उसमें आपका नाम आ जाएगा। तो टाइपिंग स्टार्ट करो, मात्र साठ दिन का टाइम मिलेगा। आज मार्च मान लो एंडिंग में आपका रिजल्ट आ रहा है पच्चीस जून, पच्चीस मार्च के आसपास। अप्रैल और मई दो महीने आपको पूरे मिलेंगे। चार जून को रिजल्ट का आ जाएगा, इलेक्शन के आचार संहिता समाप्त हो जाएगी और उसके बाद डायरेक्ट आपका टाइपिंग टेस्ट रखा जाएगा। तो ये बहुत बड़ी अपडेट थी। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए मेरे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और भी कोई सूचना सहायक एग्जाम से अपडेट आएगी तो मैं आपको वीडियो बना के जरूर इन्फॉर्म करूंगा। तो ये लेटेस्ट अपडेट थी, टाइपिंग स्टार्ट कर दो, कोई कंफ्यूजन कोई डाउट मत रखो, आपका रिजल्ट जारी होने वाला है। तो वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करो, लाइक करो और हमारे साथ जुड़े रहो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।